हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पुलीस का खौफ खतम 18 गंटे में बारमेर में तीसरी बार फाइरिंग सरहदी बारमेर जिले के धोरी मन्ना में हुई फाइरिंग की दो घटना के बाद एक बार फिर पुलीस पर तसकरों ने गुड़ा मलानी में फिल्मी स्टाइल में फाइरिंग कर दी जिससे पुलीस की गारी शतिग्रस्त हो गई घटना के बाद कस्बे में अफरा तफ्रीमन बाजार में जाम की स्थिती पैदा हो गई पुलीस जवानों को तसकरों का पीछा करने के लिए बाइक का सहरा लेना पड़ा अभी भी कस्बे के रास्ते जाम है तीसरी बार हुई फाइरिंग की घटनाओं के बाद पुलीस की कारे शैली पर सवाल खड़े हो रहे है तो आम जन में भै का महौल है ग्यात रहे कि बीती रात दस बजे तसकरी की आपसी रंजश के चलते फाइरिंग हुई थी जिसमें एक व्यक्ती गंभीर तरह से घायल हो गया जिसके बाद शुक्रवार सुभा दस बजे फिर तसकरों की आपसी फाइरिंग हुई जिसमें भी एक व्यक्ति घायल हुआ है दोनों घायलों का इलाज अलग-अलग अस्पतालों में चल रहा है फायरिंग की घटना के बाद सक्रिया हुई पुलीस तसकरों को पकड़ने के लिए प्रयास कर रही है इसी दोरान गुड़ा मलानी कजबे में तसकरों ने पुलीस पर भी फायर किया जिससे पुलीस की गाड़ी शतीरस्त हो गई वहीं जाम लगा होने के कारण पुलीस जवानों को बाइक पर बैट कर पीछा करना पड़ा हाला कि इस घटना में किसी के हताहत होने कर समचार नहीं है बताया जा रहा है कि पुलीस ने फायरिंग करने वाले तीन जनों को गिरफतार किया है लेकिन इसकी अभी तक अधिकारिक पुष्टी नहीं हो पाई है बाडमीर जिले के गुड़ा मलानी से जागुप तीडी के रिपोर्ट